तो नमस्ते। तो रुकिए रुकिए, कहीं मत जाइए। चलिए आज हम बनाते हैं इतना अलग अंदाज में पनीर जो आप मुंह में जाते ही घुल जाने वाला रेसिपी है। आप एक बार देखेंगे तो रेस्टोरेंट का लाना भूल जाएंगे, घर पे ही बनाएंगे। तो चलिए हम बनाने का प्रोसेस चालू करते हैं, जिसके लिए हमने दो onion को बारीक बारीक चॉप करके ले लिया है। हम गैस को ऑन नहीं किया है, हमारा गैस ऑफ है। हम कढ़ाई में डाल दिए दो टमाटर, हमने मोटा मोटा कट करके डाल दिया। चार से पाँच हम कश्मीरी लाल मिर्च, ड्राई मिर्च ले लिया और हम दो हरी मिर्च और aadha inch अदरक का टुकड़ा को हम छोटा छोटा कट करके डाल दिया और आठ से दस हमने काजू डाल दिया। तो ये देखिए हमने थोड़े से खड़े मसाला ले लिया है, दालचीनी, तेज़ पत्ता को छोटा छोटा तोड़ लिया है, बड़ी इलायची, लौंग और kali mirch। और इसी के साथ हम दो चम्मच भर के, बड़े चम्मच है हमारा, भर के हमने इसमें butter दे दिया। अभी हम गैस को ऑन कर लेते हैं और इसे हम चलाते हुए मिलाएंगे जिससे हमारा ये मेल्ट हो जाए। इसी में हम नमक ऐड कर दिए, एक चम्मच हमने नमक डाल दिया और इसे भी हम मिला के मिला लेते हैं अच्छे से। अभी हम ढक के इसे पकाएंगे। तो आप वीडियो को स्किप मत कीजिए, वीडियो फुल देखिए। हम एक एक ट्रिक इसमें बताया है जो इतना टेस्टी और ये लाजवाब हमारा butter paneer बनेगा जो मुंह में जाते ही घुल जाने वाला है रेसिपी। तो आप कहीं मत जाइए, फुल वीडियो अंत तक देखिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अगर ना अच्छा लगे तो डिसलाइक कीजिए। अगर ऐसे ही यूनिक यूनिक डिश का रेसिपी चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए इसी के साथ हमारा मसाला फ्राई हो चुका है तो हम निकाल लिया और ये हमने 250 ग्राम पनीर को बड़े बड़े क्यूब में कट कर लिया। तो चलिए हम पनीर को पहले फ्राई करते हैं। तो जिसके लिए हमने गैस चालू कर लिया, तेल को गर्म करके हाई फ्लेम पे हम इसे हल्के, ज़्यादा नहीं हम भूनेंगे, हल्का सा ही इसे रोस्ट करेंगे। तो देखिए हमारा रोस्ट होते तो हमने एक ठंडा बाउल में पानी लिए थे, एक बाउल में ठंडा पानी उसमें हम डाल दिए जिससे हमारा पनीर जो है एकदम सॉफ्ट और जूसी बन जाए। तो चलिए उसमें से हम तेल और बाहर निकाल लिए, थोड़ा सा तेल हम दो से तीन चम्मच के करीब तेल रहने दिया। इसमें हम लंबा लंबा स्लाइस कटे हुए आधा onion, या तो मीडियम साइज़ को छोटा वाला लीजिए या बड़ा वाला, और इसी के साथ पाँच छः लहसुन के कली को हम बारीक बारीक चॉप करके ले लिया लहसुन को। और इसी के साथ हम थोड़ी सी एक चम्मच करीब शिमला मिर्च को भी हम लंबा लंबा स्लाइस में कट करके उसके ऐड कर दिया। इसमें डालते आपको डालना चाहे तो डाल सकते, नहीं तो नहीं स्किप भी कर सकते हैं। तो इसी के साथ हम डेढ़ चम्मच इसमें कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच हम धनिया पाउडर डाल दिया। इसी के साथ थोड़ी सी हम हल्दी डाल देते हैं और इसे हम अच्छे से मिला लेते हैं। गैस को लो रखिए, नहीं तो हमारा मसाला जल जाएगा। इसके लिए गैस को हम मीडियम पे रखा है, लो नहीं किया, मीडियम पे है। इसे हम थोड़ा सा भून लिया एक मिनट के लिए। और हमने जो पेस्ट बनाया था, हम जो सारे टमाटर onion सबको जो भून के पेस्ट बनाया था, वो हम इसमें ऐड कर देते हैं। अभी गैस को लो रखिए और इसे हम हल्के से भुनेंगे, क्योंकि हमारा मसाला भुना ऑलरेडी भुना हुआ था तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा बनने में, झटपट बन जाएगा। तो चलिए हम इसे ढक के एक से दो मिनट भूनते हैं। तो देखिए कितना अच्छा हमारा मसाला भुन चुका है। तो अच्छे से इसे चलाते हुए आप भून लीजिए। और थोड़ा सा हम जो मसाला पीसे थे ना, उसमें ही हम दो से तीन चम्मच पानी डाल के मिक्सर को अच्छे से धो के इसमें डाल दिए, क्योंकि वेस्ट क्यों करना है, इसमें डाल दीजिए, अच्छा रहेगा ग्रेवी। तो ये देखिए हमारा हो चुका है। तो चलिए इसमें हम पनीर अपना ऐड कर देते हैं। पानी पानी आप वो पानी भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हमने पनीर रखा तो पानी ख़राब नहीं है, तो वही पानी हमने थोड़ा सा ही ऐड किया। और देखिए हमारा पनीर एक से डेढ़ मिनट और पकाया, हमारा झटपट पनीर butter paneer बन के रेडी है। तो इसमें हम थोड़े से चॉप किया हुआ धनिया पत्ता और हम लास्ट में इसमें एक पिंच के करीब, थोड़ी सी एक से दो पिंच के करीब हम गरम मसाला इसमें मुँह में घुल जाने वाला हमारा butter paneer रेडी है। तो चलिए इसके हम सर्व कर ले, एक बाउल में हमने इसे निकाल लिया और इसे हम अभी सर्व करते हैं। हम आप रोटी, नान, पराठा जिस चीज़ के साथ, चावल के साथ भी खाना चाहे खा सकते हैं। तो हम इसे नान के साथ सर्व किए हैं। तो चलिए हम इसे सर्व कर ले। देखिए हमने नान के साथ सर्व किया, कितना टेस्टी और यम्मी दिख रहा है। तो अगर नान का रेसिपी चाहिए तो हमें कमेंट करके ज़रूर ही बताइए। तो देखिए ये रुई के जैसा मुलायम हमारा नान बनके रेडी है। नान हमने पहले ही बना लिए थे और गर्मा गर्म हमारा butter paneer भी रेडी है। तो अगर वीडियो।